सामने आ रही है। समाजवादी पार्टी का आज राज्य सम्मेलन, रमाबाई अंबेडकर पार्क में राष्ट्रीय ध्वजारोहण एवं राष्ट्रगान। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव करेंगे ध्वजारोहण, प्रदेश अध्यक्ष का भी होगा चुनाव। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव कार्यकर्ताओं को करेंगे संबोधित, राजनीतिक आर्थिक प्रस्ताव पेश होंगे। रमाबाई अंबेडकर मैदान लखनऊ में होगा सम्मेलन। समाजवादी पार्टी का आज प्रदेश सम्मेलन, सपा अध्यक्ष कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। इस पर अधिक जानकारी के लिए संवाददाता संदीप खेर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। संदीप, आज सपा का प्रदेश सम्मेलन है और कल राष्ट्रीय सम्मेलन है, फिलहाल इसको लेकर तैयारियां क्या कुछ है, किस तरह की तैयारियां की गई हैं समाजवादी पार्टी के इस सम्मेलन के लिए?
बिल्कुल त्रिशला, देखिए समाजवादी पार्टी का दो दिवसीय सम्मेलन है और सम्मेलन की अगर बात करी जाए तो राष्ट्रीय और राष्ट्र सम्मेलन हो रहा है। लगभग पचास हजार से ज्यादा लोग इस सम्मेलन में शामिल होंगे, यानी समाजवादी पार्टी एक बार फिर से अपने आप को मजबूत करने के लिए तमाम तरीके के प्रयास कर रही है, क्योंकि आने वाले समय में देखिए नवंबर और दिसंबर में निकाय चुनाव है, उसके बजाय उसके बाद दो हज़ार चौबीस में लोकसभा के चुनाव होने हैं। तो इसको लेकर समाजवादी पार्टी चाहती है कि किसी भी तरीके की कोई कसर ना रह जाए। और देखिए सम्मेलन के साथ साथ में इसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष के नाम पर भी मोहर लगना है। हालांकि अगर अखिलेश यादव ही राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने जाते हैं तो इस बार उनकी तीसरी बार ताजपोशी होगी, क्योंकि पार्टी के सभी नेताओं का कहना यह है कि हमने अखिलेश यादव को ही अपना नेता मान लिया है। प्रदेश अध्यक्ष के रूप में वर्तमान में कह सकते हैं कि नरेश उत्तम काबिज हैं, उनके नाम को लेकर भी यही कहा जा रहा है कि इस बार भी उन्हीं के ही प्रबल दावेदारी है। लेकिन समाजवादी पार्टी देखिए अल्पसंख्यक के साथ साथ पिछड़ों के साथ साथ अब दलित दलित जो वोट बैंक है उसको भी अपनी पार्टी में करने के लिए लगी हुई है। इसके लिए उसने एक अंबेडकर वाहिनी भी बनाई हुई है। हमारे साथ यहाँ पे समाजवादी पार्टी के देखिए कार्यालय पर ही मैं मौजूद हूँ, तमाम कार्यकर्ता मौजूद हैं जो आज यहाँ पर पहुंच रहे हैं। हालांकि यहाँ से पहुंचने के बाद ये सभी रमाबाई अंबेडकर मैदान पर पहुंचेंगे, क्योंकि वहां पर खुद अखिलेश यादव मौजूद रहेंगे। तमाम जो पार्टी के बड़े कार्यकर्ता हैं वो वहां पर मौजूद रहेंगे। इन लोगों से बात कर लेते हैं। ये बताइए, आज यहाँ पर आप पहुंचे हैं, इस सम्मेलन को किस तरीके से देख रहे हैं?
समाजवादी पार्टी के संविधान में ये व्यवस्था है कि प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद राज्य स्तरीय जो संगठन है उसका ढांचा बनाया जाता है और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का चुनाव होता है। हमें खुशी इस बात की है कि जिस मनोवेग से हम लोग लखनऊ आए हैं विभिन्न जनपदों से, निश्चित तौर से अपने नौनिहाल नेता को पुनः राष्ट्रीय अध्यक्ष देखना चाहते हैं और निश्चित तौर से माननीय अखिलेश यादव जी ही हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष होंगे। और इसके साथ साथ इन सम्मेलनों के माध्यम से आदरणीय प्रोफेसर रामगोपाल यादव जी देश की आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक प्रस्ताव पेश करेंगे। उन प्रस्तावों पर बड़ी गहनता से चर्चा होगी। निश्चित तौर से देश और प्रदेश में आज आतताई सरकार है, इस आतताई सरकार को समूल जड़ से नष्ट करने के लिए ये प्रस्ताव जो सम्मेलन में पास होंगे, निश्चित तौर से भारतीय जनता पार्टी की ताबूत में आखिरी कील ठोंकने का काम करेंगे।
बिल्कुल साफ तौर पर त्रिशला, देखिए पार्टी समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं में उत्साह तो वो देखते ही बनता है और भारतीय जनता पार्टी को टारगेट कर रहा है ये पूरा सम्मेलन।
जी संदीप।
और इनका कहना यही है कि भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से अपने कार्यकाल में, चाहे वो समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं पर मुकदमे लिखवाना हो, चाहे तमाम ऐसी चीजें हो, ऐसी बातों को लेकर एक मंथन किया जाएगा।
जी जी संदीप, संदीप जिस तरह से सभी संदीप सभी कार्यकर्ता जिस तरह से इस सम्मेलन में पहुंच रहे हैं, काफी जो सीनियर नेता है वो भी पहुंच रहे हैं, लगभग सभी कार्यकर्ताओं का पहुंचना जरूरी है।
सामाजिक मुद्दे हैं, आर्थिक मुद्दे हैं, राजनीतिक मुद्दे हैं। और देखिए
ऐसे में क्या आजम खां को लेकर के क्या खबरें सामने आ रही है? आजम खां भी पहुंच रहे हैं इस सम्मेलन में? संदीप।
देखिए बिल्कुल त्रिशला, समाजवादी पार्टी में जिस तरीके से आजम खां का जो कद है उससे सभी वाकिफ हैं। हालांकि अखिलेश यादव ने अभी कुछ दिन पहले उनके आवास पर पहुंच के उनसे मुलाकात भी करी थी, तो ऐसे में कोई दो राय नहीं है कि वो इस सम्मेलन में पहुंचेंगे जरूर। देखिए समाजवादी पार्टी सभी लोगों को साथ लेकर चल रही है, वो चाहे मुलायम सिंह के समय के रहे हों या फिर वो अखिलेश यादव के समय के रहे हों। जिस तरीके से राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय ये सम्मेलन है, ऐसे में उन सभी लोगों को जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है जो पार्टी के पिलर रहे हैं, जिन्होंने पार्टी की नींव रखने का भी प्रयास किया था, उस दौरान भी वो साथ रहे थे और उसके बाद अभी भी वो अखिलेश यादव के साथ हैं। तमाम बड़े नेता अभी भी साथ हैं, वो चाहे मुलायम सिंह यादव के साथ रहे और वो चाहे अखिलेश यादव के साथ रहे हों। ऐसे में ये देखने वाली बात होगी कि आजम खां इस सम्मेलन में पहुंचते हैं नहीं, जबकि चुनाव अधिकारी की बात कर लें तो रामगोपाल यादव को चुनाव अधिकारी बनाया गया है। पहले के अगर हम देखिए अध्यक्ष पद की बात कर लेते हैं तो तीन साल का होता है।
जी संदीप, संदीप तमाम जानकारी के लिए आपका शुक्रिया संदीप।
हालांकि इसके बाद जो पार्टी के तमाम नेताओं हैं इन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद।
ठीक है संदीप, आगे।